प्यारे बच्चों Problem-17 को देखो, अपने आप में बड़ी ज़बरदस्त प्रॉब्लम है। बस ये देख लो कि बैटरी डाउन तो नहीं हो रही। देखो इस क्वेश्चन को देखो, आपसे कह रहा है a bar magnet is stationary in a magnetic meridian. एक bar magnet है जो मैग्नेटिक meridian में स्टेशनरी रहती है। अब जब मैग्नेटिक meridian क्या होता है, अगर आपने अर्थ को देखा होगा तो अर्थ का खुद का एक ज्योग्राफिकल नॉर्थ होता है और दूसरा होता है ज्योग्राफिकल साउथ। ये तो अर्थ के ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ है, लेकिन मैग्नेट के अपने मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ भी तो होते। तो ये अर्थ का जो कहलाता है अपना, ये मैग्नेटिक साउथ पोल है और ये मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है। ये उल्टा होता है, यहाँ पर नॉर्थ होता है, यहाँ पर साउथ होता है। ऐसा माना जाता है कि अर्थ के सेंटर पर एक बहुत बड़ी मैग्नेट रखी हुई है जिसका साउथ ये है और नॉर्थ ये है। क्लियर समझ लेना। तो ये जो प्लेन यहाँ पर मैग्नेटिक साउथ और मैग्नेटिक नॉर्थ पर एक प्लेन खड़ा कर दो, ये कहलाएगा मैग्नेटिक meridian. उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तो थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ इस क्वेश्चन को। हमसे कह रहा है a bar magnet is stationary in a magnetic meridian. एक bar magnet है जिसको आपने रोक रखा है मैग्नेटिक meridian में। तो ये मैं ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ बना देता हूँ। तो let us suppose कि मैग्नेटिक meridian ये है, तो यहाँ पर एक मैग्नेट को रखा हुआ है आपने, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है, देखो मैं इसको बना के इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि अच्छा है, ये आपने एक मैग्नेट को रखा हुआ है, तो जाहिर सी बात है ये नॉर्थ है और ये साउथ है, ठीक है। अगर अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को देखोगे तो कहीं ना कहीं अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से निकल रहा होगा और ऐसे जा रहा होगा। देखो ध्यान से देखो, इस तरीके से यहाँ से निकल रहा होगा ऐसे, और यहाँ पर जाकर टर्मिनेट हो रहा होगा। बात क्लियर है? हाँ बात क्लियर है, समझ में आता बच्चों को इतना। अरे मेरे द्वारा बताया गया और समझ में नहीं आए, अच्छा नहीं लगता। समझ में आ गया ना। अब देखो यहाँ पर क्या एक कुछ नया है, कुछ नया वो ये है, हमसे कह रहा a bar magnet is stationary ना मैग्नेटिक meridian. आपने रख दिया मैग्नेटिक meridian में एक bar magnet को स्टेशनरी। हमसे कह रहा another similar magnet is kept parallel to it, बिल्कुल एक सिमिलर मैग्नेट को आपने इसके पैरेलल में रख दिया। तो let us suppose कि आपने पैरेलल में यहाँ पर रख दिया, तो ये जब आपने एक सिमिलर मैग्नेट को यहाँ पर पैरेलल में रख दिया, इसके पैरेलल में रखा ना, तो लो आपने ये साउथ ले लिया और ये इसका नॉर्थ ले लिया, है एक दूसरे के पैरेलल में। हमसे कह रहा है इस तरीके से पैरेलल में है such that the centres lie on the perpendicular bisector, मतलब इनके जो सेंटर लाई करते हैं वो इनके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर लाई करते हैं और न्यूट्रल पॉइंट कहीं ना कहीं यहाँ लाई करता। हमसे कह रहा है if the second magnet is free to move, अगर दूसरी वाली मैग्नेट मूव करने के लिए बिल्कुल फ्री है, तो हमसे कह रहा है what type of motion will it have, इसके पास कौन सी मोशन होगी, ट्रांसलेटरी मोशन होगी, रोटेटरी मोशन होगी और बोथ या दोनों होंगी। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, किस तरह की मोशन होगी। अब एक चीज़ देखते हैं, ट्रांसलेटरी मोशन का मतलब ये है कि एक तरह से वो एक स्ट्रेट लाइन में मूव करने की कोशिश करेगी। तो देखो स्ट्रेट लाइन में मूवमेंट तो आ जाएगा, कैसा आएगा? क्योंकि आपको पता है कि अर्थ का अपना एक मैग्नेटिक फील्ड है और ये जब रखोगे इसके पैरेलल में तो अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में इसका मूवमेंट आएगा। इसका मूवमेंट आएगा, कैसा आएगा? क्योंकि आपको पता है ये नॉर्थ है तो नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करेगा तो इसका मूवमेंट इस तरफ को आएगा। तो मूवमेंट से तो ये पता लग गया कि इसके पास ट्रांसलेटरी मोशन होगी। अब बात आती है इसकी दूसरी तरह की मोशन की। अब देखो ये अपने आप में एक मैग्नेट है, इसके बिल्कुल जस्ट परपेंडिकुलरली आप ये कह सकते हो इससे इक्वेटोरियल पोजीशन में एक दूसरी मैग्नेट रखी है। तो क्या इसका अपना यहाँ पर कोई मैग्नेटिक मोमेंट नहीं वगैरह होगा? सब कुछ होगा। अगर आप देखोगे इसका एक काम कर लो, यहाँ पर आप मैग्नेटिक फील्ड देख लो इसका, तो आप मैग्नेटिक फील्ड देखोगे जब इसका यहाँ पर अपना एक मैग्नेटिक फील्ड होगा तो मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में होगा क्या? मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में इस पर एक मैग्नेटिक फील्ड लग रहा होगा इस मैग्नेट की वजह से भी, खैर उसकी वजह से भी एक तरह की मोशन निकल कर आ जाएगी। अच्छा एक चीज़ और देखने की कोशिश करना, जब ये मूवमेंट आएगा, इसका जब मूवमेंट आएगा तो मूवमेंट इसका जब आएगा तो यहाँ पर एक अलग तरीके का मूवमेंट आएगा। मूवमेंट कुछ इस तरीके से आएगा कि ये अपनी इस पर्टिकुलर पोजीशन से रोटेट होना शुरू करेगी, रोटेटरी मोशन करेगी कुछ इस तरीके से। जब रोटेटरी मोशन करेगी तो इसके पास दो तरह की मोशन हो गई, translatory as well as rotatory motion. अच्छा थोड़ा रोटेटरी मोशन के बारे में और डिस्कशन कर लेते हैं कि रोटेटरी मोशन किस तरीके से होगी। देखो ये है मैग्नेट, ये फ्री टू मूव हो रही है, यहाँ पर फ्री टू मूव है, फ्री टू मूव है। अब यहाँ पर दो कंडीशन बन रही है। एक कंडीशन तो ये है कि यार आपने कुछ किसी तरीके से इसको अटैच कर रखा, एक तरीका ये है कि ये बिल्कुल फ्री टू मूव है। अगर ये बिल्कुल फ्री टू मूव है तो इसके पास एक टॉर्क लगनी शुरू हो जाएगी, इस पर टॉर्क लगेगी मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इस पर टॉर्क लगेगी। क्यों लगेगी? देखो मैं आपको बताता हूँ। अगर ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है, अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड, और ये जो मैग्नेट मेरे पास है रखी हुई, जो मैंने एक्सटर्नल मैग्नेट रखी है, अगर ये बिल्कुल इसका जो मैग्नेटिक फील्ड, अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है बिल्कुल इसके बीचों बीच में से जा रहा है निकल कर कुछ इस तरीके से, तो आप ये कह सकते हो कि यार बीचों बीच में से अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड गया है तो ये अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में ही मूव करना शुरू कर देगी। लेकिन आपने एक चीज़ पढ़ रखी होगी कि अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है और उसमें कुछ अगर इस तरह से इंक्लाइंड कोई दूसरी मैग्नेट है तो उस पर टॉर्क लगनी शुरू हो जाती है। टॉर्क क्यों लगी है? क्योंकि जो मैग्नेट रखी है, जो मैग्नेट की एक्सिस है वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में नहीं है, तो मैग्नेटिक फील्ड में लाने के लिए इस पर एक टॉर्क लगता है, लगेगा नहीं लगेगा? तो वैसे ही इसके साथ होगा। अब ये एक्चुअल में जो इसका जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है, वो बिल्कुल इसके अंदर से पास ना होकर के थोड़ा तिरछा जाएगा।
जब थोड़ा तिरछा जाएगा तो जाहिर सी बात है तिरछा जाएगा तो इसकी अपनी एक्सिस अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के साथ कुछ एंगल बना रही होगी, जिसकी वजह से अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड इस पर एक टॉर्क लगानी शुरू कर देगा। तो इसके पास दो तरह की मोशन आ जाएंगी, रोटेटरी भी आएगी साथ में, रोटेटरी रोटेशन करेगा टॉर्क की वजह से, और साथ में ट्रांसलेटरी मोशन। हाँ, अगर ऐसा हो जाए कि अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बिल्कुल इसकी एक्सिस के पैरेलल मूव करके जाए, एक्सिस के पैरेलल, तो इसके पास सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेटरी मोशन होगी। तो दोनों केस पॉसिबल है, ट्रांसलेटरी मोशन का और रोटेटरी मोशन का। ट्रांसलेटरी मोशन तभी पॉसिबल है सिर्फ और सिर्फ कि जब इसका अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड इसकी खुद की एक्सिस के पैरेलल निकल के जाए। लेकिन अगर अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड इसकी एक्सिस के पैरेलल निकल के नहीं जा रहा तब इस पर टॉर्क लगेगा, तो translatory as well as rotatory motion आ जाएगी। फिलहाल इस केस में इसके पास translatory as well as rotatory motion आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कहीं पर कुछ इस तरह का नहीं लिखा हुआ है कि अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड इसके पैरेलल है। देख लो, अब bar magnetic station है magnetic meridian, अब देखो मैग्नेटिक meridian में तो आपने इसको रख दिया सिर्फ, तो इसका मतलब ये रखा हुआ है। अब आपसे कह रहा है another similar magnet is kept parallel to it, इसके पैरेलल रखी गई है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो मैग्नेटिक फील्ड इसके पैरेलल जरूरी थोड़ी ना इसके पैरेलल हो, हो सकता है किसी पर्टिकुलर एंगल पर हो। तो ये इस केसेस में तो भाई ये translatory as well as rotatory motion करेगी। अगर हाँ ये क्लियर कर दिया जाता है यहाँ पर कि इसके अंदर से, मतलब ये भी मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के, तब ये सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेटरी मोशन करती है। अंडरस्टूड हो चुके हो मेरी बात से, तो यार वीडियो को लाइक कर दो। Thank you so much.